हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका apna food taste में। आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आलू से बना हुआ ऐसा कुरकुरा नाश्ता। इसके आगे आपको कचौड़ी पकौड़ी एकदम फीकी लगेगी और बनेगा ये कम सामान में और कम टाइम में। तो इसके लिए वीडियो के एंड तक बने रहें और अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले मैं यहाँ पे ना दो मीडियम साइज़ आलू ले लूँगी कच्चे, और जो इनका जो छिलका है ना इसे छिलने वाले से ना छिलका उतार लेंगे। अगर छिलका उतारने वाला नहीं है तो चाकू से भी आप इसका छिलका उतार सकते हैं। तो दोनों का जो छिलका है उतार लेंगे। आप दो आलू की जगह पे ज़्यादा आलू का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सभी आलू का जो है छिलका उतारना है। और छिलका उतारने के बाद जो है आलू काले ना पड़े तो मैं अब क्या करूँगी, इसे ना एक बड़े बर्तन में रख लेंगे और बड़े बर्तन में रखने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी पानी, ताकि जो है आलू काले ना पड़े। और पानी डालने के बाद जो है इसे कद्दूकस कर लेंगे। तो इसके लिए ये कद्दूकस करने वाला मैंने लिया है। तो जो ये मोटे साइड वाला होता है ना, तो इससे जो है आलू सब दोनों को मैं यहाँ पे कद्दूकस कर लूँगी। आलू काले ना पड़े तो इसलिए पानी में ही कद्दूकस करें। और दूसरा फ़ायदा ये होगा कि जो आलू में स्टार्च रहता है ना ज़्यादा, तो वो पानी में डालने से ना आधे से ज़्यादा निकल जाएगा। तो यहाँ पे देखिए जो मैंने दो आलू हैं वो ग्रेट कर लिए हैं। तो अब क्या करेंगे, इसे दो से तीन बार ना पानी से धो लेंगे ताकि जो आलू का जो स्टार्च रहता है वो सारा का सारा निकल जाए। इससे ना आलू जो हैं वो साफ़ हो जाएंगे। और यहाँ पे ना एक बार का जो पानी है वो मैंने निकाल लिया है। तो मैं दोबारा इसमें पानी डालूंगी और दोबारा इसे धो लूँगी अच्छे से आलूओं को। तो यहाँ पे ना मैंने देखिए यहाँ पे दो बार मैंने आलू को धो लिया है पानी से, तो मैंने यहाँ पे तीसरी बार फिर से डाल दिया है। और एक बार फिर से मैं इसे निकाल लूँगी पानी से। तो क्या करूँगी, एक बर्तन ले लूँगी और बर्तन के ऊपर ना मैं एक साफ़ कपड़ा रख दूँगी सूती का। अगर आपके पास जो छन्नी आती है ना पानी निकालने वाला, अगर वो है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन कपड़े में रखने से जो है इसका जो पानी रहता है ना वो अच्छे से निकल जाएगा आलू का। तो इसके लिए मैंने सभी आलू को जो है कपड़े के ऊपर डाल दिया है। और अब क्या करेंगे, पानी को हटा देंगे और जो आलू रखे हैं ना हमने कपड़े के ऊपर, तो उसे इस तरीके से उठा के ना सारा निचोड़ लेंगे। जितना हो सके इसका जो पानी है आलू का वो सारा निचोड़ लें। आलू का जितना पानी अच्छे से निचोड़ा जाएगा उतना ही जो नाश्ता है एकदम कुरकुरा बनेगा। तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें कि आलू को जो है एकदम अच्छे से निचोड़ना है। आप एक काम और कर सकते हैं, आलू को आप थोड़ी देर के लिए खुले में रख के आप इन्हें सुखा भी सकते हैं। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने आलू का जो पानी है वो सारा निचोड़ लिया है और इसे ना मैंने बर्तन में पलट लिया है। तो अब क्या करेंगे, इसमें मैं डालूंगी नमक स्वाद अनुसार। तो मैंने यहाँ पे ना आधी चम्मच नमक लिया है। नमक डालने से जो है आलू एकदम से पानी छोड़ देता है, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। और साथ में डाला है आधी चम्मच काली मिर्च और आधी चम्मच डाला है मैंने लाल मिर्च पाउडर। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं, नहीं तो स्किप कर सकते हैं। दो चम्मच मैं यहाँ पे लूँगी कॉर्नफ्लावर, क्योंकि मैंने यहाँ पे दो आलू लिए थे तो इसलिए दो चम्मच कॉर्नफ्लावर का इस्तेमाल करेंगे।
तो जितने आलू लें उतने चम्मच कॉर्नफ्लावर डालें। अगर कॉर्नफ्लावर नहीं है तो आप चावल का आटा या फिर आप मैदे का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इन सबको जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अगर आपको यहाँ पे जो मिक्सचर है वो गीला लगता है तो आप यहाँ पे ना एक चम्मच कॉर्नफ्लावर और डाल सकते हैं, क्योंकि जो नमक डालने से एकदम आलू पानी छोड़ना स्टार्ट कर देती है, तो इसलिए जो है ये मिक्सचर गीला हो सकता है। तो आप क्या करेंगे, यहाँ पे ना थोड़ा सा मिक्सचर ले लेंगे हाथों में और इसे इस तरीके से हल्का सा ना मुट्ठी में कर लेंगे और दूसरे हाथ से इसे इस तरीके से हल्का सा गोल घुमा लेंगे। ज़्यादा टाइट नहीं घुमाना है क्योंकि हमें इसकी पकौड़ियाँ नहीं बनानी है। हल्का सा घुमाएंगे तो ये इस तरीके से बन जाएगी। तो इसलिए मैं आपको एक और बना के भी दिखाती हूँ दोबारा से। थोड़ा सा मिक्सचर लेना है और हल्का सा इसे हाथ से दबाना है और दूसरे हाथ से इसे इस तरीके से गोल घुमा देना है, बस दो से तीन बार, उससे ज़्यादा नहीं। ये आलू की जो हम बाइंडिंग कर रहे हैं ना, तो जब हम कढ़ाई में तेल रखते हैं ना गरम करने के लिए गैस पे तभी करें, नहीं तो जो ये आलू का मिक्सचर है ना नमक से गीला हो सकता है, तो बाइंडिंग सही से नहीं हो पाएगी। तो मैंने यहाँ पे तेल गरम कर लिया था, तो साथ के साथ जो है बाइंडिंग करते जाएंगे और इन्हें जो है तेल में डालते जाएंगे फ्राई करने के लिए। तो यहाँ पे मैंने गैस का जो फ्लेम है एकदम लो फ्लेम पे कर रखा है और यहाँ पे ना मैंने एक बार में जितने आ सकते थे तेल में उतने मैंने यहाँ पे आलू के जो मिक्सचर हैं वो मैंने डाल दिया है फ्राई करने के लिए। तो जब ये एक साइड से फ्राई हो जाए ना हल्के से, तो इन्हें ना चम्मच से पलट लेंगे सभी को और एकदम धीमी आंच पे इन्हें पकने देंगे ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाए और क्रिस्पी हो जाए। तो इसके लिए कम से कम चार से पाँच मिनट का टाइम ज़रूर लगेगा। जब ये अच्छे से फ्राई हो जाएंगे ना तो ये इतने क्रिस्पी होंगे ना कि खाने में मज़ा आ जाएगा। और इन्हें ना पलटे से एक बार मैं अलट पलट लूँगी अच्छे से, ताकि अच्छे से ये सभी फ्राई हो जाए। और जब ये फ्राई हो जाए ना तो इन्हें कढ़ाई में से निकाल लेंगे, नहीं तो जो है ना ये जल जाएंगे। तो ये देखिए बस इतना ही हमें इसे पकाना है। ये देखिए दिखने में बहुत अच्छे लग रहे हैं ना एकदम, तो खाने में भी सोचिए कितने अच्छे होंगे और क्रिस्पी होंगे। तो अब क्या करेंगे, जो बाकी के रह गए थे ना तो उन्हें भी सेम यही प्रोसीजर से मैं फ्राई कर लूँगी। तो फ्रेंड्स अगर आप आलू के पकौड़े खा खा के बोर हो गए हैं तो आप एक बार आलू का ये टेस्टी सा नाश्ता बना के ज़रूर ट्राई करें, सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और क्रिस्पी होते हैं। तो ये देखिए दूसरी बार के भी जो हैं बन के तैयार हैं। तो इन्हें भी सभी को हम प्लेट में निकाल लेंगे और हमारा जो नाश्ता है आलू का चटपटा वो बनके तैयार है। तो आप इसे जो है ग्रीन चटनी के साथ या टमाटो केचप के साथ खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगेगा। देखने में भी एकदम अलग सा लग रहा है ना। तो इसके लिए मैं आपको ये देखिए एक जो है तोड़ के भी दिखाती हूँ। ये देखिए बहुत ही क्रिस्पी बना है और अंदर तक जो है अच्छे से पक रखा है। तो फ्रेंड्स आप इस रेसिपी को घर पे ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको आज की रेसिपी कैसे लगी। रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, फ्रेंड के साथ शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा।